Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है आज के मेरे इस स्पेशल क्लास पर। और ये स्पेशल क्लास मैं इमीडिएट डिसाइड किया आपसे मिलने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट पर्पस को लेकर बात करने के लिए। और जैसा कि मैं समझता हूँ कि आप समझ गए होंगे, आप को पूरा पता है कि मैं किस मैटर पर बात करने वाला हूँ। अभी जो breaking news हमारे लिए, मतलब मैं पर्सनली जब इस न्यूज़ को सुना तो इतना आश्चर्य हो गया कि भाई ऐसा भी हो सकता था। जिस एग्ज़ाम को लेके एक साइंस का स्टूडेंट बचपन से प्लानिंग करता है, बचपन से मतलब अभी इतना अवेयरनेस है कि सिक्स सेवन एट्थ क्लास में आते आते बच्चे को पता रहता है कि मुझे आगे नीट का प्रिपरेशन करना है, मुझे आईआईटी जेई का प्रिपरेशन करना है, और अचानक उसको सुनने को मिले कि आईआईटी jee neet बंद हो गया। आप समझ सकते हैं कि उसके अंदर में कैसे कैसे क्या बीता होगा। आप तो स्टूडेंट्स हैं, मैं टीचर हूं। जब मैं ये सुना तो एकाक तो मुझे यकीन नहीं हुआ कि ऐसा भी हो सकता है क्या। लेकिन लेकिन पॉलिसी चेंज होते रहते हैं, पॉलिसी बदलते रहते हैं। आज मैं स्पेशली आपसे इस बात को डिस्कस करने के लिए उपस्थित हुआ हूं कि यदि कोई पॉलिसी चेंज हो और उस टाइम आप उस पोजीशन पर हो कि आप सबसे ज़्यादा उससे अफेक्टेड होने वाले हैं, तो आपको उसको कैसे बैलेंस करना चाहिए। इस मैटर पर बात करना मैं बहुत ज़रूरी समझा, क्योंकि मेरे से जुड़े जितने भी बच्चे हैं जो आईआईटी jee neet का प्रिपरेशन करते हैं, बेसिकली मैं वही पढ़ाता हूं आपको। तो मैं उन बच्चों को मैसेज देना चाहता हूं आज कि इस पॉलिसी का क्या फैक्ट है, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, आपको कैसे उसको बैलेंस करना है, आप उससे ज़्यादा प्रभावित ना हो, इसके लिए आपको क्या करना है, ये सारे मैटर पर बात करने के लिए मैं आज आपके सामने आया हूँ। तो देखिए, आप ये breaking news आप पहले सुन चुके हैं कि आईआईटी jee neet का एग्ज़ाम क्या कम्प्लीटली बंद होने वाला है, वह cuet के साथ में मर्ज होने वाला है। मैं बात करूंगा आपसे कि वो गुड हो सकता है या बैड हो सकता है, क्योंकि किसी भी पॉलिसी का दो पहलू होता है कि वो या तो अच्छा होता है या फिर बुरा होता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कभी कोई पॉलिसी अच्छा या बेहतर नहीं होता, आप उससे कितना प्रभावित होते हैं ये इंपॉर्टेंट होता है। यदि मैं किसी पॉलिसी से फायदा मिल रहा है मेरे को तो मुझे लगता है कि पॉलिसी बहुत अच्छी है। यदि किसी को लगता है कि मेरा नुकसान हो रहा है तो लगता है पॉलिसी खराब है। लेकिन यह ऐसा चीज़ नहीं है। मैं ऐसे मैटर पर आपसे बात करूंगा कि डिसीजन चाहे जैसा भी हो, चाहे पुराने पैटर्न पर हो, चाहे पैटर्न चेंज हो जाए, हमको सिर्फ उससे फ़ायदा लेना है, हमको उसका एडवांटेज ही मिलेगा। तो हमारी कैसी फर्दर प्लानिंग होनी चाहिए कि हमको उसमें फ़ायदा ही मिले। तो मैं आपसे डिस्कस करूँ। देखो, सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ यही था कि यूजीसी ने डिक्लेयर किया, ये बात प्रपोजल रखा, डिक्लेयर तो अभी नहीं किया, प्रपोजल रखा कि नीट जेई एग्जाम है वो मर्ज होगा किसके साथ, cuet के एग्जाम के साथ। cuet का एग्जाम हो रहा है, आप सबको पता है, यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए एंट्रेंस टेस्ट हो रहा है और अब iit jee neet को भी उसके साथ मर्ज करने की बात हो रही है कि इसको उस एग्जाम के साथ में मर्ज किया जाए। ये लेटेस्ट न्यूज़ है आपके लिए और मैं जानता हूं कि इस वीडियो के आपके पहुंचते तक ये जानकारी आपको मिल चुकी होगी। स्पेशली इस वीडियो को मैं आपको इस पर्पस के लिए नहीं बना बता रहा हूं कि आपको इसकी जानकारी देनी है, मैं इस पर्पस के लिए बना रहा हूं कि इससे हम प्रभावित कैसे होंगे, ये चीज़ बताने के लिए मैं आपको बता रहा हूं। तो देखिए, सबसे पहली बात यह है कि जो इंपॉर्टेंट बात पर मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है, अभी कंफर्म नहीं हुआ। देखिए, एक बात मैं इस पर डिस्कस करने से पहले आपको बता दूं कि मैं नियर अबाउट 23 ईयर से पढ़ा रहा हूं और इतने लंबे समय से पढ़ाने के दौरान iit jee neet का ही मेरा बेसिक प्रिपरेशन का मेरा बेस रहा है। तो इसमें पॉलिसी में बहुत बार चेंज हुआ है। यदि मैं iit jee के बारे में बात करूं तो सबसे पहले सिंगल स्टेज एग्जाम होता था, फिर टू स्टेज एग्जाम हुआ, तो फिर प्रीलिम्स होता था, मतलब समझ लो मेंस, आज का मेंस जिसको हम कह सकते हैं। और दूसरा जो एडवांस एग्जाम होता था, तो एडवांस एग्जाम सब्जेक्टिव होता था, मतलब वहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन नहीं आते, क्वेश्चन होता और क्वेश्चन के बाद एक लिमिटेड स्पेस होता जहाँ पर हमको आंसर पूरे सॉल्व करके लिखने होते। तब हमारा ये टैलेंट चेक होता था कि हम किसी क्वेश्चन को कितना टू द पॉइंट और शॉर्ट में आंसर लिख सकते हैं यूपीएससी के एग्जाम जैसे, और कितना अच्छा हम उसमें मतलब मैथ्स को या PHYSICS के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। फिर चेंज हुआ तो कुछ दिनों तक ओनली प्रीलिम्स होता था, टू स्टेज एग्जाम नहीं होता था नीट जैसे। ट्वेल्थ क्लास के परसेंट का भी हमको वेटेज मिलता था। फिर इसका बहुत अपोज हुआ क्योंकि अलग अलग स्टेट बोर्ड में एग्जाम के कंडीशन अलग है, डिफिकल्टी लेवल अलग है, किसी बोर्ड में बहुत मार्क्स आ रहे हैं बच्चों के, किसी में बहुत कम मार्क्स आ रहे हैं। सीबीएसई का अपना स्टैंडर्ड है, आईसीएसई का अपना स्टैंडर्ड है, तो वो भी उस पर भी प्रॉब्लम हुआ। फिर हम एनआईटी में एडमिशन के लिए, आईआईटी में एडमिशन के लिए दो एग्जाम हमको देने पड़ते थे। हम हम सबसे पहले ए आई ट्रिपल ई का एग्जाम देते थे एनआईटी में एडमिशन के लिए, फिर हम आईआईटी का अलग एग्जाम देते थे आईआईटी में एडमिशन के लिए। एक ही स्टूडेंट को दो एग्जाम सिमिलर टाइम में देना होता था। तो धीरे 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 क्या है, उस पर स्टडी होते रहता है, स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम पर डिस्कशन होते रहता है, एजुकेशनिस्ट मिल के कोई नई पॉलिसी बनाते हैं। फिर हमारे लिए जेई आया, ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन आया कि भाई एनआईटी और आईआईटी को एक साथ एग्जाम में मर्ज कर दिया जाए और उसी रैंक के बेस पर हमको एनआईटी में भी एडमिशन मिल जाए और आईआईटी में एडमिशन मिल जाए। इसी प्रकार नीट के लिए भी पहले ऑल इंडिया पीएमटी होता था, फिर एम्स के अपने अलग एग्जाम होते थे, फिर स्टेट लेवल पर पीएमटी के अलग एग्जाम होते थे। एक स्टूडेंट को मेडिकल साइंस की पढ़ाई करना है तो ऑल इंडिया पीएमटी की अलग तैयारी करता था, एम्स के लिए अलग तैयारी करता था, फिर अपने स्टेट में होने वाले पीएमटी के लिए अलग एग्जाम जो व्यापम के थ्रू होता था, एमपी पीएमटी, UP PMT, CG PMT, ये सब एग्जाम होते थे, वह भी नीट में मर्ज हो गया। बहुत बेस्ट पॉलिसी थी। अब जो आप हमारे सामने आ रहा है वो है कि नीट और आईआईटी जेई दोनों मर्ज हो जाएंगे सीयूईटी में। तो इससे हम किस तरह से प्रभावित होंगे, मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा कि ये पॉलिसी का क्या मतलब है, ऐसा क्यों किया जा रहा है, कितना हमको फ़ायदा हो सकता है, नुकसान हो सकता है, मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा। यहाँ पर आप सबसे पहले देखो कि ये अभी अभी कंफर्म न्यूज़ नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि बहुत से बच्चे बिल्कुल पैनिक हो जाते हैं कि जैसे उनको सुनने में आता है कि हम क्या करें, क्या करें, कैसा होगा। तो पहली बात तो यह है कि अभी यह ओनली एक प्रपोजल है कि क्या ऐसा किया जा सकता है। अब उसके सारे पहलू पर बात होगी। हालांकि कुछ दिन पहले आपने सुना कि KVPY का एग्ज़ाम भी अब कैंसिल हो गया, कि IISc में एडमिशन के लिए हमारे पास एक सबसे बड़ा जो माध्यम होता था वो KVPY, किशोर वैज्ञानिक परीक्षा प्रोत्साहन योजना जो होता था, वो सबसे बेस्ट था, लेकिन अब वो बंद हो गया। तो धीरे धीरे गवर्नमेंट क्या है, पॉलिसी को चेंज कर रही है, अपडेट कर रही है। चेंजेस भी बहुत ज़रूरी है, पॉजिटिव चेंजेस बहुत ज़रूरी है। जब तक कोई आप नया नहीं करोगे तो नया नहीं होगा। ऐसा भी हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी बहुत बार इस बात को डिक्लेयर कर चुके हैं कि हमारी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है वह पूरे एजुकेशन सिस्टम में चेंजेस के लिए है। और बहुत धीरे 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 बहुत से पार्ट में, जैसे CUET के एग्जाम अभी आया तो वो चेंजेस हो रहा है, उसी का एक पार्ट आप समझ सकते हो इस डिसीजन को भी। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी एक कमेटी बनेगी और फिर उस पर डिसीजन होगा। तो अभी जो स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको एकदम सडन उसमें परेशान होने का ज़रूरत नहीं है। अभी ये हो भी तो इसको इम्प्लीमेंट करने में थोड़ा टाइम लगेगा। देखिए यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि जब स्टूडेंट जो है वह ये पॉलिसी आएगी तो किस तरह से अफेक्टेड हो सकता है। तो पहले तो हम ये देखें कि लेटेस्ट अभी जो स्टूडेंट, अभी रिसेंटली जो स्टूडेंट 23-24 के लिए नीट या आईआईटी जेई का प्रिपरेशन कर रहे हैं वो किस तरह से अफेक्टेड हो सकते हैं। तो उनका अफेक्टेड होना अभी स्वाभाविक है, क्योंकि देखो क्या है, यदि ये एग्जाम मर्ज हो जाता है CUET में तो आप सब, आपको इस बात का सबको एक्सपीरियंस है कि हमारा जो एग्जाम का लेवल होता है प्रिपरेशन का, बोर्ड एग्जाम में अलग लेवल होता है। आपने देखा होगा कि बहुत से बच्चे बोर्ड के टॉपर होते हैं, टॉप टेन में आते हैं, लेकिन आईआईटी jee neet में वो परफॉर्म नहीं कर पाते, वहाँ सिलेक्शन नहीं हो पाता। मेरा तो हर साल का बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है इस पर कि मेरे बैच के कई स्टूडेंट अपने स्टेट बोर्ड पर या CBSE बोर्ड पर टॉपर होते हैं 95, 97, 98% के, लेकिन आईआईटी जेई में उनकी रैंकिंग नहीं होती। क्यों? उनमें टैलेंट नहीं है, ऐसी बात नहीं है। वे ऑफ प्रिपरेशन, प्रिपरेशन को जो वे है वो डिफरेंट डिफरेंट है और डिफिकल्टी लेवल भी डिफरेंट डिफरेंट है। सब जगह पढ़ने का अपना तरीका अलग होता है। बोर्ड का प्रिपरेशन आप अलग ढंग से करते हो, आपने देखा होगा कुछ बच्चे स्कूल को पूरा ड्रॉप करके सिर्फ आईआईटी jee neet का प्रिपरेशन करते हैं तो बोर्ड में उनका स्कोर नहीं हो पाता अच्छे से और आईआईटी में सेलेक्ट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो डिफ़िकल्टी लेवल है और एग्ज़ाम का पैटर्न है वो डिफरेंट होता है। तो नो डाउट ये बहुत कॉमन बात है कि जिस तरह का एग्ज़ाम होता है स्टूडेंट उसी पर फोकस स्टडी करता है, उसी को लेके वो काम करता है। तो बोर्ड का पैटर्न अलग है, जेई का पेपर अलग है, नीट का अलग है। स्पेशली मैं अपने सब्जेक्ट पर बात करूं, PHYSICS पर बात करूं मैं, तो नीट का PHYSICS और आईआईटी जेई की PHYSICS के लेवल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है। एक टीचर को, स्टूडेंट को ये बात पता नहीं चलता भाई, एक स्टूडेंट को क्या पता चलेगा, तो नीट के लेवल के PHYSICS में लगे रहता है, आईआईटी जेई लेवल के PHYSICS में। हम ही को जब नीट के प्रिपरेशन के लिए बच्चे को PHYSICS पढ़ाना होता है तो हम 15 days to 1 month near about basic mathematical tools को पढ़ाते रहते हैं। उसको इंटीग्रेशन करना, डिफ्रेंशिएशन करना, वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट पढ़ाना, क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ाना, ये हम छोटा छोटा चीज़ नीट के बच्चों को हम पढ़ाते रहते हैं। लेकिन यही जब PHYSICS हम आईआईटी जेई के लिए जाते हैं तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि बच्चा इसको जानता है, सीधा हाई लेवल के PHYSICS के कॉन्सेप्ट पर चले जाते हैं। और इस तरह से हम देखते हैं कि वहाँ पर जब हम स्टूडेंट्स को गाइड करते हैं तो वो गाइड करते समय हमको क्या करना होता है कि बिल्कुल हमको ध्यान रखना पड़ता है कि हम किस लेवल के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं। यदि मैं आईआईटी जेई के लेवल पर बच्चे को केवल नीट के लेवल पर PHYSICS बात करूँ वो सक्सेस नहीं होगा। दैट मीन्स ओवरऑल मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि डिफ़िकल्टी लेवल जो होता है वह स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा अफेक्टेड करता है। ये सामान्य सी बात है, आपका जैसा टास्क होता है आप वैसा वर्क करते हो। मैं कई बार नीट के बच्चों को डिफ़िकल्ट, ज़्यादा डिफ़िकल्ट PHYSICS के न्यूमेरिकल्स करने के लिए मना करता हूँ, जबकि कई बार बच्चे मुझसे तर्क करते हैं कि सर डिफ़िकल्ट क्वेश्चन करना तो अच्छा है ना, मैं ये राइटर का बुक कर लूँ, मैं वो राइटर का बुक कर लूँ। तो मैं मना करता हूँ कि नहीं बेटा, तेरे को अभी उस लेवल के PHYSICS के न्यूमेरिकल्स नहीं करने चाहिए, जबकि है तो PHYSICS ही हो। तो क्यों अपन ऐसा मना करते हैं? क्योंकि भाई यदि वो उसमें टाइम वेस्ट करेगा तो वह अपने लेवल के प्रिपरेशन पर नहीं जा पाएगा। दैट मीन्स डिफिकल्टी लेवल बहुत इंपॉर्टेंट मैटर होता है किसी भी एग्जाम के लिए। और अब नई पॉलिसी में यदि सब एग्जाम cuet के साथ में मर्ज हो जाए तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये आएगा कि आईआईटी जेई के लेवल का स्टूडेंट अपना कौन सा लेवल मेंटेन करेगा और नीट का स्टूडेंट किस लेवल को मेंटेन करेगा, ये तो अभी मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा है। या दोनों का लेवल बराबर हो जाएगा, फिर एक लेवल के PHYSICS से हम आईआईटी में भी जाएंगे, एक लेवल के PHYSICS से हम नीट में भी जाएंगे। मेडिकल का स्टूडेंट फिर मेडिकल साइंस में PHYSICS को उस लेवल में नहीं पढ़ता और आईआईटी में सेलेक्ट होता है, उसका PHYSICS इसलिए डिफिकल्ट होता है क्योंकि आगे उसको बीटेक में PHYSICS से ही PHYSICS पढ़ना है, इस कारण उसके PHYSICS के लेवल को डिफिकल्ट रखा जाता है। उसके पीछे पर्पस भी है।
ये ऐसा नहीं भाई, हम हम एक बायो स्ट्रीम के स्टूडेंट को जो PHYSICS उतना ही पढ़ रहा है जितना उसको बेसिक जानना है, उसको बहुत ज़्यादा PHYSICS पढ़ाएंगे मेडिकल साइंस में उसको काम आना नहीं है। इंजीनियरिंग के स्टूडेंट को पूरा काम आना है। तो यदि उसी लेवल के PHYSICS को पढ़ के स्टूडेंट मेडिकल में भी जाए और उसी लेवल के PHYSICS को पढ़ के यदि वो इंजीनियरिंग में भी जाए तो वो कैसे हो सकेगा? ये तो थोड़ा मुझे भी सब्जेक्ट टीचर होने के नाते समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन खैर फ्यूचर में जो भी होगा। आगे मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात ये बोलूँ कि स्टूडेंट को क्या करना चाहिए। देखिए, एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको शेयर करूं कि कोई भी जब पॉलिसी आती है, एक इंटेलिजेंट स्टूडेंट, एक होशियार स्टूडेंट वो है जो पॉलिसी के अकॉर्डिंग खुद को ढाल लेता है। वैसे मैं पढ़ाई की क्या बात करूं, ओवरऑल आपको लाइफ में सक्सेस होना है तो सबसे इंपॉर्टेंट है एडाप्टेशन, कि किसी भी सिस्टम को आप कितना बेहतर ढंग से एडाप्ट कर पाते हो। तो ऐसे टाइम में ऐसे बच्चे ज़्यादा सक्सेस होते हैं जो सिस्टम के अकॉर्डिंग इमीडिएट अपने पॉलिसी को या अपने प्रिपरेशन के तरीकों को चेंज कर लेते हैं। तो देखिए, यदि मैं इस सिस्टम पर बात करूं तो फाइनली यदि इम्प्लीमेंट होता है तो मेरा ये पर्सनल व्यू है, मेरा व्यक्तिगत राय है, ये ये कोई यूनिवर्सल फैक्ट मैं आपसे शेयर नहीं कर रहा हूँ, मेरा निजी राय हो सकता है ये कि यह अच्छा पॉलिसी होगा। यदि मुझसे पूछा जाए तो अच्छा पॉलिसी होगा सारे एग्जाम को मर्ज करना। क्यों? देखो, मैंने ऐसे बहुत से बच्चे फेस किए हैं, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में आने के बाद बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं। कभी वो सवेरे बोलेंगे कि सर मैं किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से बीएससी करना चाहता हूँ, फिर वो दोपहर को बोलेगा कि सर मैं आईआईटी की तैयारी कर लेता हूँ तो ज़्यादा अच्छा है, फिर वो शाम को कहता है कि नीट ज़्यादा अच्छा है सर, मेडिकल का फील्ड ज़्यादा है। बहुत सारा कन्फ्यूज़न, और मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चे तो इस कन्फ्यूज़न में प्रॉपर डिसीजन नहीं ले पाते। यदि एक एग्ज़ाम हो जाए, cuet का एग्ज़ाम हो जाए, उसमें इंजीनियरिंग, नीट और हमारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी और अच्छे यूनिवर्सिटी में एडमिशन हम उसी एग्ज़ाम से दे सकें, तो कम से कम हमारे पास बहुत से मल्टी ऑप्शंस होंगे। क्योंकि मैंने देखा है कि कई बार बच्चे आईआईटी का प्रिपरेशन करते हैं, अब एग्ज़ाम तो एग्ज़ाम है, किसी बच्चे का एग्ज़ाम में सक्सेस नहीं होने को आप कम्प्लीटली उसके टैलेंट पर क्वेश्चन मार्क नहीं लगा सकते। हो सकता है कि उसके पढ़े क्वेश्चन नहीं आए, हो सकता है कि वो दिन अच्छा परफॉर्म नहीं किया, बहुत सारे मैटर होते हैं, वो अलग मैटर है डिस्कस करने का। तो cuet के एग्जाम जब वो बच्चा देगा तो उसके पास नीचे और बहुत से ऑप्शंस होंगे। हो सकता है कि उसका आईआईटी चुकेगा, वो किसी अच्छे साइंस कॉलेज में, किसी अच्छे यूनिवर्सिटी में जाके वो अपनी पढ़ाई कर लेगा। ऐसे भी इंडिया में मैं हमेशा अपने क्लास में बच्चों से चर्चा करता हूँ कि टेक्नोलॉजी में तो हम जिस पोजीशन में होंगे, साइंस तो बहुत ख़राब पोजीशन है। अदरवाइज सी वी रमन के बाद और किसी को तो नोबेल प्राइज़ PHYSICS में मिला होता। आप सोच सकते हैं कि साइंस और रिसर्च का फील्ड हमारे कंट्री में बहुत ही पुअर है।
और मैं समझता हूँ कि यदि cuet एग्ज़ाम के थ्रू यदि साइंस की स्टडी के लिए भी बच्चे आईआईएससी जैसे और बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हमारे देश में हैं, अच्छे यूनिवर्सिटी हैं, जहां पर स्टूडेंट जाके यदि वो साइंस की भी पढ़ाई अच्छे से करता है तो रिसर्च का फील्ड भी डेवलप होगा, उसके बाद मल्टी ऑप्शंस होंगे बच्चे के पास, तो ये एक बेहतर चीज़ हो सकता है। यदि इसको मैं को कोरिलेट करूँ यूपीएससी के एग्जाम के साथ में, तो देखिए हम यूपीएससी के एग्जाम में अपीयर होते हैं सिविल सर्विस के, तो उसी रैंक के बेस पर हम आईएएस बनते हैं, उसी रैंक के बेस पर हम आईपीएस बनते हैं, उसी रैंक के बेस पर हम आईआरएस सर्विस में चले जाते हैं, उसी रैंक पर हम चले जाते हैं इंडियन फॉरेन सर्विस में, आईएफएस में चले जाते हैं। एग्जैक्टली cuet के एग्जाम में जब बच्चा बैठेगा तो उसी एग्जाम में वो होपफुल रहेगा कि इस मार्क से मैं आईआईटी भी मुझे मिल सकता है, इस एग्जाम से मेरे को सेंट्रल यूनिवर्सिटी की कहीं पर एडमिशन, दैट मीन्स उसके पास बहुत सारे चांसेस रहेंगे और अपने रैंक के बेस पर अपने चॉइस पर वो जा सकेगा, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होगा। ट्वेल्थ का एग्जाम देने के बाद एक cuet के एग्जाम का ज़बरदस्त तैयारी करेगा, एक फोकस स्टडी करेगा और उसके रैंक के बेस पर अपना करियर डिसाइड करेगा। तो मैं समझता हूँ कि मेरा पर्सनल ओपिनियन यदि मैं बोलूँ तो cuet पर मर्ज करना उसको बेहतर होगा, लेकिन अभी 23 में जो स्टूडेंट्स हैं मुझे नहीं लगता कि ये पॉलिसी यदि इम्प्लीमेंट हो भी जाए तो इमीडिएट होगा, ऐसा मुझे नहीं लगता, क्योंकि कम से कम एक साल पहले जो स्टूडेंट जिस पैटर्न पर तैयारी कर रहा है, मेंटली प्रिपेयर है, उसको तो उस तरह से मौका मिलेगा। अभी तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स इस पर बिल्कुल ध्यान मत दीजिए, आप अपनी तैयारी तैयारी पर लगे रहिए। और मेरा फाइनल मतलब अंतिम मेरा मैसेज आपको ये है कि एग्ज़ाम का पैटर्न कुछ भी हो, एक प्रिपेयर्ड स्टूडेंट, एक टैलेंटेड स्टूडेंट जिस फॉर्मेट में उसको भेजोगे वहाँ बेटर करना करता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। यदि मुझे PHYSICS का अच्छा जानकारी है, अच्छा नॉलेज है, मेरा डेप्थ तक उसमें कमांड है, तो एग्ज़ाम का पैटर्न मुझे ज़्यादा अफेक्टेड नहीं करेगा। तो डिफ़िकल्टी लेवल को आप अपना बना के रखिए कि आप अच्छे लेवल पर प्रिपरेशन करिए, आपको किसी सिस्टम के कारण आपका रिजल्ट अफेक्टेड नहीं होना चाहिए। आपने जो डिसाइड किया है, आप जो पाना चाहते हैं वो आपको मिले, इसके लिए बस एक ही काम आपको करना होगा कि बहुत ज़्यादा इस पर आपको उलझने के बजाय अपने प्रिपरेशन पर फोकस्ड होकर आपकी पढ़ाई अच्छे से करते रहना चाहिए, तभी आप सक्सेस हो पाएंगे। अदरवाइज़ कई बच्चों को मैंने देखा है कि जैसे कोई नई ऐसी बात होती है तो पढ़ाई लिखाई छोड़ दिए और टोटल इसमें उलझे हुए, ऐसा होगा तो क्या होगा, वैसा होगा तो क्या होगा, पढ़ने वाला पढ़ रहा है या सिर्फ सिस्टम पर एनालिसिस पर लगा हुआ है। तो मैंने इमीडिएट एक क्लास इसीलिए लिया, वीडियो इसलिए बनाया कि कम से कम मेरे से जुड़े हुए जो बच्चे हैं उनका पिक्चर क्लियर रहे कि इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं होना है। इसीलिए मैंने सारे पहलू पर आपसे बात किया और मैं चाहता हूं कि मेरे सभी स्टूडेंट्स पढ़ाई अच्छे से करते रहें। आपको PHYSICS से ही पूछा जाएगा, एग्जाम चाहे जो भी हो आपको मैथ्स से ही वहाँ पर पूछा जाएगा। यदि आप उसमें प्रिपेयर हैं तो हर एग्जाम आप अच्छा करेंगे। तो कन्फ्यूज़न को हटा दीजिए दिमाग से और पढ़ाई करिए, यही मेरा आपको मैसेज, इसीलिए मैं इमीडिएट आपके साथ में आया। Okay, thank you, thank you so much.